नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो सबसे पहले मैं आप सभी से यही चाहूँगा कि आप क्लास को शेयर कर दीजिए और Result Mitra प्लेटफॉर्म को हर विद्यार्थी के मोबाइल तक पहुंचा दीजिए। तो साथियों, आज हम लोग जानने वाले हैं कैंसर की स्थिति को कि भारत में कैंसर की क्या स्थिति है और अब वर्तमान में इसके लिए क्या, जैसे अभी हाल फिलहाल में बजट आया था तो बजट में हमने बहुत सारे चीज़ों को देखा, तो उसमें एक एक प्रावधान ये भी था, बजट का एक पार्ट ये भी था कि जो कैंसर की दवाएं हैं उसके संबंध में हम क्या एक्स्ट्रा चीज़ें दे सकते हैं। क्योंकि आज दोस्तों ना केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में एक ऐसी दिनचर्या लोगों द्वारा अपनाई जाने लगी है जिस दिनचर्या का कोई भी अस्तित्व नहीं है, या ये कह लीजिए कि ये दिनचर्या वास्तव में व्यक्ति के स्वास्थ्य के लिए तो लाभदायक नहीं है। एक टाइम हमारे देश में वो हुआ करता था कि जो व्यक्तियों की एक नियमित दिनचर्या हुआ करती थी, व्यक्तियों का सही खान-पान हुआ करता था, व्यक्तियों के सारे तौर तरीके नेचुरल तरीके के हुए करते थे। आज हमारे खान-पान में एक तो हमारी दिनचर्या ठीक नहीं है, दूसरा हमारा जो खान-पान का तरीका है वो भी एकदम अलग हो गया है। और अलग होने के साथ-साथ हमारे जो खाने पीने की जो चीज़ें हैं, चूँकि कई बार हम पैक्ड फूड पर फूड पर निर्भर डिपेंड हो जाते हैं बाहर जब कहीं यात्रा पर जा रहे होते हैं, या दूसरी बात आज जब हम कहीं बाहर जा रहे होते हैं तो हम तला हुआ अधिकांशतः भोजन कर रहे होते हैं। और ऐसा तला हुआ दोस्तों जहाँ पर आप लोग देखोगे कि कई बार जो जिस बर्तन में भोजन बनाया जा रहा होता है उसमें वो एक दिन बनाए होते हैं, फिर दूसरे दिन भी बिना धुले उसी में बनाए होते हैं, तीसरे दिन भी, कई बार ऐसी गंभीर स्थितियां हमें देखने को मिलती हैं। तो ये एक्चुअल में बीमारियों के लिए आमंत्रण है। और ऐसी स्थिति में जब हम बराबर इन सभी चीज़ों को इग्नोर करते हुए, नज़रअंदाज करते हुए अपनी दिनचर्या में इन सब चीज़ों को शामिल कर लेते हैं, तो फिर हमें गंभीर बीमारियों की चपेट में आ जाना पड़ता है या गंभीर बीमारियां हमें घेर लेती हैं। तो आज हम इसी के संबंध में ये पढ़-, पढ़ेंगे, जानेंगे कि भारत में कैंसर और इसकी दवा की स्थिति क्या है। क्योंकि जब ऐसी गंभीर बीमारी आएंगी, कैंसर जैसी स्थिति आएंगी, है ना, और आप सभी लोग इस बात को भी बहुत अच्छे से जानते होंगे कि कैंसर बहुत सारी चीज़ों से फैलता है। कैंसर में जो कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, वो कोशिकाएं खराब होने लगती है और उनके बारे में ऐसा माना जाता है कि कई बार जो है जो लोग तंबाकू का सेवन करते हैं, गुटखा, इस तरीके की जो चीज़ें खाते हैं, इनको कैंसर होने के ज़्यादा संभावना या ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं।
राइट। और इसी कारण से भारत सरकार ने नियम बना दिया था आर्टिकल 47 को ध्यान में रख करके कि आप सभी लोग देखे होंगे कि रैपर में कैंसर का एक चित्र बना दिया जाता है, लेकिन भारतीय लोग बड़े खतरनाक होते हैं, राइट। तो आइए जानते हैं क्या है अभी हालिया संदर्भ क्या है। तो अभी मैंने आपको बताया ही है कि अभी हमारे बजट में जो अभी बजट आया था तो बजटी भाषण में वित्त मंत्री जो हमारी निर्मला सीतारमन जी हैं, इन्होंने लक्षित कैंसर दवाओं जैसे कि ट्रेस्टुजुमाब, डेरक्सटेकन, है ना, ओसिमेर्टिनिब और डुरवालुमाब, इस पर जो है सीमा शुल्क की छूट की घोषणा कर दी है अभी हाल फिलहाल में। और बजट घोषणा से पूर्व इन दवाओं पर 10% का सीमा शुल्क था। अब एक बात सोचिए कि यदि इन पर जो सीमा शुल्क लगा है, यदि हमने सीमा शुल्क को कम कर दिया तो दोस्तों ये सत्य है या हम ये कह के चल सकते हैं या मान के भी चल सकते हैं कि 10% का सीमा शुल्क कम हो जाने से ये जो दवाएं होंगी दोस्तों, ये दवाओं में भी हमें इनकी कीमत में कमी देखने को मिलेगी। तो ये लक्षित कैंसर दवाएं हैं, ये जो तीनों दवाएं आप देख रहे हो, ठीक है, ये तीनों दवाएं जो है लक्षित कैंसर दवाएं हैं, ठीक है। इनका उद्देश्य केवल कैंसर का इलाज करना होता है और कैंसर के जितने स्टेप जो लेवल होते हैं, ठीक है, उन लेवल पर जाकर के दवाएं करती हैं, ठीक, ट्रीटमेंट करती हैं। लक्षित कैंसर दवाएं केवल कैंसर कोशिकाओं पर हमला करने के लिए डिजाइन की जाती हैं या की गई हैं, जिससे अन्य स्वच्छ कोशिकाओं पर कोई नकारात्मक असर नहीं होता है। मतलब ये केवल और केवल उन्हीं दवाओं, उन्हीं कोशिकाओं को टारगेट करती हैं जो खराब हो रही होती हैं या जो कैंसर का रीजन बनती हैं, कैंसर का कारण। लेकिन यदि उसी के आसपास जो सही कोशिकाएं हैं उन पर ये कोई निगेटिव इफेक्ट नहीं डालेंगी, नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा या वो कोशिकाएं खराब नहीं होती हैं। ये दवाएं उन विशिष्ट कैंसर कोशिकाओं को लक्षित करती हैं जो ऐसी कोशिकाओं को बढ़ने, विभाजित होने तथा फैलने में मदद करती हैं। ऐसी कोशिकाएं जो कैंसर को बढ़ने में मदद करती हैं, जो कैंसर को विभाजित कई पार्ट में, है ना, अलग अलग पार्ट में भेज रही होती हैं या उसको फैलने में मदद करती हैं, तो उन कोशिकाओं को ही ये समाप्त करने का प्रयास करती हैं, उन कोशिकाओं को ही नष्ट कर देती हैं। और यदि वो कोशिकाएं नष्ट हो जाएंगी जो कैंसर को बढ़ावा दे रही हैं, कैंसर को फैला रही हैं, तो नो डाउट दोस्तों व्यक्ति के शरीर में जो कैंसर की प्रॉब्लम है वो कैंसर की प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है, सॉल्व हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में ये दवाएं रोगी की प्रतिरक्षा तंत्र को इस प्रकार प्रशिक्षित कर, कर पाएं कि वे स्वयं ही ऐसे कैंसर कोशिका को ढूंढकर नष्ट कर सकती हैं। अच्छा, जैसे आप लोगों ने हमारे बॉडी में, जैसे आप लोग देखते हो हमारा शरीर खुद बीमारियों से लड़ता है पहले तो, है ना। जैसे हमारे शरीर में हम बहुत ज़्यादा मात्रा में यदि अपने शरीर के लिए कोई नुकसान चीज़ कर रहे हैं, खा रहे हैं, तो हमारा शरीर का जो सिस्टम है, ठीक है, एंटीबॉडीज हैं जो हमारे बॉडी में, वो उस चीज़ से बहुत लड़ती हैं, इतना लड़ती हैं, इतना लड़ती हैं कि उसको परास्त कर देती हैं, हरा देती हैं, है ना। और जब एक बार जैसे मान लो कोई नए नया विषाणु गया, नया वायरस गया, तो उस नए वायरस के साथ हमारी एंटीबॉडीज को लड़ने का कोई अनुभव नहीं होता। वो पहली बार जब लड़कर उसको परास्त कर देती है दोस्तों, एक बार परास्त कर दी तो यदि दोबारा वही वायरस जाता है तो हमारी एंटीबॉडीज जब देखती है कि अरे चले आ रहे हैं चाचा साहब, तो फिर जो है युद्ध अपना जैसे एक योद्धा तलवार लेकर के तैयार हो जाता है, ऐसे हमारी बॉडी एंटीबॉडीज उस वायरस को देख करके आजा बेटा देखते हैं और एकदम खत्म कर देती है। तो ये दवा भी कुछ इसी प्रकार से हमारी एंटीबॉडीज को ट्रेंड ट्रेंड कर देगी कि वो जैसे ही ऐसी कोशिका को देखेगा वो समझ जाएगी एंटीबॉडीज की उस दवा ने बताया था कि ऐसी कोशिका दिखेगी तो इसको समाप्त कर देना है। तो जैसे वो एंटीबॉडीज देखेगी उस खराब कोशिका को तो खुद से मतलब उस कोशिका को ढूंढ ढूंढ कर जो है नष्ट कर देगी, ढूंढ कर खत्म कर देगी। कैसे काम करती हैं ये दवाएं, आइए जान लेते हैं। तो पहली हमारी दवा होगी ट्रेस्टोजुमाब डेरक्सटेकन। यह एक एंटीबॉडी ड्रग कंजुगेट है। मैंने अभी आपको बताया कि एंटीबॉडी क्या काम करती हैं, अर्थात एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी से बना होता है, ठीक है, मोन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी से बना होता है और इसका उपयोग human epidermal growth factor receptor, एक प्रोटीन है जो स्तन कैंसर कोशिकाओं के ऊपरी भाग में दिखाई देता है। अच्छा, एक चीज और मैं बता दूं आप सबको कि जो कैंसर बीमारी है ये पुरुषों पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है, जिसमें ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज़्यादा होता है। तो ये जो दवा दी गई है यहाँ पर, ठीक है, ये जो दवा दी गई है ये स्तन कैंसर कोशिकाओं के ऊपरी भाग में जो दिखाई देता है उस पर उस पर जो है इलाज, उस कैंसर के इलाज के रूप में इस दवा का प्रयोग किया जाता है। और केवल इसी के नहीं बल्कि इस दवा का उपयोग ऐसे कैंसर के इलाज में भी किया जा सकता है जो मेटास्टेसाइज हो गया हो, मतलब एक लेवल बढ़ गया हो या जिसका अब ऑपरेशन नहीं किया जा सकता हो, ठीक है, यानी एक अलग लेवल पर, प्राइमरी लेवल से थोड़ी सा ऊपर बढ़ गया हो, तो ऐसे कैंसर के इलाज में भी इस दवा का उपयोग किया जाता है, किया जा सकता है। अब यहाँ पर लिखा भी है कि मेटास्टेसाइज होने का तात्पर्य यह है कि कैंसर की शुरुआत शरीर के जिस भाग से हुई थी वह उस दौर से आगे बढ़कर शरीर के अन्य हिस्सों में फैल गई हो। मतलब अब प्राइमरी लेवल पर चीज़ें नहीं रह गई हैं, बल्कि कैंसर की जो कोशिकाएं हैं वो अन्य जगह भी फैल गई हैं। तो उन इस प्रकार के ट्रीटमेंट में भी इस प्रकार की दवा का यूज किया जाता है। इसे डाइची सांक्यो द्वारा विकसित एवं एस्ट्रेजेनेका द्वारा एनथेटू के रूप में यह विपरीत यानी मार्केटिंग किया जाता है इसका, ठीक है। यह सेकेंड स्टेज का उपचार है, ये जो दवा है यह सेकेंड स्टेज का उपचार है, जिसका प्रयोग तब किया जाएगा जब पारंपरिक दवाएं विफल हो जाएंगी, जो पहले से चली आ रही होती हैं। प्राइमरी लेवल का जो ट्रीटमेंट होता है यदि वो विफल हो गया तो फिर हम इस प्रकार के ट्रीटमेंट का प्रयोग में लाते हैं। 2019 में इस दवा को स्तन कैंसर के इलाज के लिए अनुमोदित किया गया था, मान्यता प्रदान करी गई थी। हालांकि दोस्तों ये बड़े महंगे हैं, है ना, इतना सब सस्ता होने के बाद भी अभी महंगे हैं, अभी देखेंगे कितने महंगे हैं आगे। वर्ष 2021 में इससे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कैंसर के इलाज के रूप में प्रयोग किए जाने के लिए भी अनुमोदित किया गया। इस दवा को अमेरिकी खाद्य एवं औषधि प्रशासन से ऊतक अज्ञेय अनुमोदन प्राप्त हुआ है, जो इस प्रकार की पहली दवा थी। यह इस प्रकार की पहली दवा है जो इस प्रकार के कैंसर को ट्रीट करती है, है ना। इस अनुमोदन का तात्पर्य यह है कि इसका प्रयोग एच ई आर, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था, रिसेप्टर वाले किसी भी प्रकार के कैंसर के उपचार में या प्रयोग की जा सकती है, चाहे वह कहीं से भी उत्पन्न हुआ हो। और दोस्तों इस दवा की कीमत एक दशमलव छः लाख प्रति शीशी है। जैसे आप लोग ये शीशी देख रहे हो, ठीक है, ये शीशी देख रहे हो, तो इस शीशी की जो कीमत है वो दोस्तों 1.6 लाख प्रति शीशी है, प्रति वायल है। अब आप समझ जाइए कि दोस्तों यदि किसी महिला को स्तन कैंसर होता है, है ना, ब्रेस्ट कैंसर होता है, तो ये इलाज सस्ता तो नहीं है, और उस पर सीमा शुल्क में छूट दे देना कहीं ना कहीं ये रिलीफ की बात होगी जिन महिलाओं को, है ना, जिन आ, हमारे भारत में ऐसे जो लोग हैं जो इस कैंसर से पीड़ित हैं उनके लिए, ठीक। इसके बाद आइए जानते हैं अपन दूसरी दवा जिसका नाम, जिसे हम लोग जो है आसिमेरेटिन के नाम से जानते हैं। कैंसर की उपरोक्त दवाओं में से भारत में सबसे ज़्यादा इसी का प्रयोग किया जाता है, मतलब जितनी भी दवाएं हैं उनमें से सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है। इसका भी निर्माण एस्ट्राजेनेका द्वारा ही किया जाता है, जो टेब्रिशो के रूप में विपणन करता है, मतलब मार्केटिंग करता है। इस दवा का प्रयोग फेफड़ों, अब चूंकि फेफड़े की बात हो रही है तो ये पुरुषों में ज़्यादातर देखने को मिलेगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि महिलाओं में नहीं देखने को मिलेगा, महिलाओं में भी मिलेगा, लेकिन पुरुषों में भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो प्रयोग फेफड़ों के कैंसर के इलाज में किया जाता है, विशेषकर जिसमें एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर होते हैं, मतलब ऐसे व्यक्ति या ऐसे जिसमें एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर जो होंगे उनमें जो है विशेषकर इस दवा का इलाज किया, सॉरी इस दवा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर रिसेप्टर से कैंसर के विकास को मापा जा सकता है। यह दवा कैंसर कोशिकाओं पर रिसेप्टर्स को बाधित करता है एवं कैंसर को बढ़ने से रोकता है। मतलब ये जो आप देख रहे हो ओसिमेरेटिब, ठीक है, ये एक्चुअल में कैंसर की जो कोशिकाएं होती हैं उनको आगे बढ़ने से रोक रहा होता है। ये दवा ये काम करेगी। इस दवा का प्रयोग ट्यूमर को शल्य चिकित्सा द्वारा हटाए जाने के बाद या कैंसर के मेटास्टेसाइज होने के बाद पहली पंक्ति यानी फर्स्ट स्टेज के उपचार के रूप में किया जाता है, ठीक है। ये फर्स्ट उपचार और जिसके पहले जो हम लोग पढ़ चुके थे वो सेकेंड उपचार था।
इस दवा का सेवन तभी किया जा सकता है जब तक कि इसका इलाज विफल ना होने लगे, ठीक है, या कैंसर कोशिका फिर से बढ़ने ना लगे। यानी यदि हमने इसका ट्रीटमेंट किया, चूंकि प्राइमरी लेवल पर ट्रीटमेंट है ये, तो यदि प्राइमरी लेवल पर इस ये फेल हो जाती है, ये दवा फेल हो जाती है, ये ट्रीटमेंट नहीं कर पा रही है, ठीक है, या अब जो है कोशिकाएं जो है वो बढ़ने लगी हैं, तो फिर इसका ट्रीटमेंट रोक दिया जाता है, फिर सेकंड वाला जो स्टेज था उसको लिया जाता है। ऑन्कोलॉजी विशेषज्ञों जो कैंसर रोग का अध्ययन करते हैं दोस्तों, उनको ऑन्कोलॉजी विशेष ऑन्कोलॉजी के अंतर्गत रखा जाता है। उनके अनुसार अन्य उपलब्ध उपचारों की तुलना में इससे जीवित रहने के लाभ हैं, क्योंकि यह कैंसर रोगियों के जीवन में चार से पाँच वर्षों का इजाफा कर सकता है। यह म्यूटेशन को भी लक्षित करता है जो धूम्रपान ना करने वाली महिलाओं में 25 से 30 परसेंट में फेफड़े के कैंसर का कारण बनता है। यानी ज़रूरी नहीं है कि महिलाएं धूम्रपान या जो व्यक्ति धूम्रपान कर रहे हों, यदि नहीं कर रहे तो ये म्यूटेशन को भी लक्षित करता है। यदि कोई महिला जो ना भी धूम्रपान कर रही हो तो उसके फेफड़ों के कैंसर का कारण बन सकता है। यह दवा काफ़ी महंगी है, जिसकी पंद्रह गोलियां वाली एक पत्ती, एक स्ट्रिप की कीमत एक दशमलव पाँच लाख है। मतलब यदि आप एक पत्ता ले रहे हो, ठीक है, एक पत्ता गोलियों का ले रहे हो जिसमें पंद्रह गोलियां होती हैं, उसकी कीमत दोस्तों डेढ़ लाख रुपए है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि एक गोली दोस्तों दस हज़ार की पड़ रही है, है ना। शायद आप लोग समझ रहे होंगे कि कितनी कीमती दवाएं हैं ये, है ना। और इस दवा का सेवन, मतलब ये जो गोली है पर डे खानी पड़ती है, पर डे दस हज़ार रुपये की एक टैबलेट लेनी पड़ेगी। अगली दवा है डुरवालुब डुरवालुमाब। यह एक इम्यूनोथेरेपी उपचार है। इस दवा का उपयोग फेफड़ों के कैंसर, पित्तपथ और कैंसर, मूत्राशय कैंसर एवं यकृत कैंसर के इलाज में किया जाता है। यह दवा स्वयं को पी डी एल वन यानी प्रोग्राम्ड डेथ लिगेंड्स प्रोटीन, यानी ये प्रोटीन के रूप में आएगा, ये कैंसर कोशिकाओं की सतह पर मौजूद होते हैं, से जोड़ता है और उन्हें पी डी एल फर्स्ट को प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में जानने से रोकता है। मतलब एक तरीके से जो पी डी एल फर्स्ट है इसको प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में, ताकि हमारा जो प्रतिरक्षा एंटीबॉडीज है उसको किसी प्रकार से कमजोर ना किया जा सके। यह दवा शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को कैंसर कोशिकाओं को पहचानने एवं उसे समाप्त करने के लिए प्रशिक्षित करता है। मतलब वही है कि फिर से जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि किस तरीके से ये चीज़ें बढ़ती रहती हैं आगे, है ना, और कैसे जो हमारी एंटीबॉडीज है उसको ट्रेंड करती रहती हैं कि आपको किस तरीके से, मतलब एंटीबॉडीज को ये बता देता है कि वो पहचान कर सकें कि कौन सी लक्षित कोशिकाएं हैं जिनकी वजह से कैंसर फैल रहा है, उनको टारगेट करके समाप्त कर सके।
अध्ययनों से पता चलता है कि इस दवा के प्रयोग से मरीज ठीक हुए हैं और लंबे समय तक जीवित भी रहे हैं। ठीक है, इम्पजी के नाम से बिकने वाली इस दवा की कीमत, हाँ, इस दवा की कीमत प्रत्येक 10 एम एल के वायल शीशी के लिए डेढ़ लाख रुपए है। तो अब आप समझ गए होंगे कि ये कोई छोटा तो अमाउंट नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट है, लेकिन ठीक है, जब कोई ऐसी बीमारी व्यवस्था में आ जाता है तो एडजस्ट करता है। अगला है सीमा शुल्क छूट का प्रावधान या प्रभाव इससे क्या पड़ेगा। तो ज़्यादा कीमत होने से कीमत में मामूली कमी भी बहुत अंतर पैदा कर सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार सरकार का यह कदम सकारात्मक प्रयास है। कीमतों में कमी से बचे हुए धन का उपयोग सेहतमंद चीज़ों में खरीदने में हो सकता है, या सीटी स्कैन कराने में हो सकता है, या जो अन्य जांचें होती हैं उन जांचों की परीक्षणों में भी किया जा सकता है। और भारत में लगभग दोस्तों एक लाख रोगी उपरोक्त दवाओं की ज़रूरत है, यानी लगभग हमारे देश में एक लाख ऐसे मरीज हैं, एक लाख ऐसे पेशेंट हैं जिन्हें इस प्रकार की दवाओं की ज़रूरत है। अब सीमा शुल्क क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को पार करने पर लगाए जाते हैं। जैसे यदि हमें कोई चीज़ भारत में मंगानी है तो भारत की बाउंड्री में जब आएगी तो भारत सरकार उसे सीमा शुल्क लेती है। केंद्रीय उत्पाद एवं सीमा शुल्क बोर्ड जो वित्त मंत्रालय के अंतर्गत राजस्व विभाग का एक भाग है, इसकी उगाही एवं क्रियान्वयन के लिए उत्तरदायी है। अब भारत में कैंसर की स्थिति क्या है, तो दोस्तों लगातार पहली बात तो ये जान लीजिए कि कैंसर की स्थिति भारत में लगातार बढ़ रही है। दूसरी बात, नेशनल कैंसर रजिस्ट्री के आंकड़ों के अनुसार मुताबिक के अनुसार देखिए 2022 में लगभग 14.6 लाख कैंसर के मामले आए, 2021 में 14.2 लाख, मतलब क्या देखिए बढ़ते ही चले जा रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं। 2021 में 14.2 लाख और 2020 में 13.9, यानी समझिए 2020 में ये मामले हैं बढ़कर के 14.2 हो गए और 2022 में बढ़कर के 14.6 हो गए। कैंसर के कारण 2022 में लगभग 8.8 लाख यानी 8,08,000 के लगभग मौतें हुई। ठीक है, 2021 में 7.9 लाख यानी 2020 में आप देखिए 2020 में 7,07,000 के लगभग मौतें, फिर बढ़कर के देखिए यहाँ पर लगभग 2000 लोग और मारे गए 2021 में इन मौत कैंसर से, और 2022 में आप देखिए कितना कितना ज़्यादा डेटा बढ़ रहा है कैंसर के कारण। तो ये कहीं ना कहीं उन कैंसर रोगियों के लिए एक वरदान की तरह साबित हो सकते हैं। 2020 में प्रति एक लाख जनसंख्या पर 103.6 महिलाएं कैंसर से पीड़ित थीं, जबकि पुरुषों में यह संख्या चौरानवे दशमलव एक है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो कैंसर वाली प्रॉब्लम है ये पुरुषों से ज़्यादा महिलाओं में है। महिलाओं में जैसे हम लोग ज़्यादातर देखते हैं कि जो मधुमेह होता है, जिसे अपन डायबिटीज बोलते हैं, तो डायबिटीज में अपोजिट होता है कि पुरुषों ज़्यादा पाए जाएंगे, महिलाओं में कम होता है। तो यहाँ पर जो कैंसर की स्थिति बन रही है ये महिलाओं में ज़्यादा है, पुरुषों में संख्या कम है। पुरुषों में फेफड़े, मुंह, प्रोटेस्ट, जीन एवं पेट के कैंसर शामिल थे, जबकि महिलाओं में स्तन, गर्भाशय ग्रीवा, अंडाशय एवं फेफड़ा कैंसर प्रमुख था। जबकि देखिए फेफड़े दोनों में है, फेफड़ा महिला और पुरुष। मैंने जब अभी बताया था, एक पॉइंट आया था तो वहां पर भी स्पष्ट किया था भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के मुताबिक 9 में से एक भारतीय को अपने जीवन काल में कैंसर हो गई होगा। मतलब ये इन्होंने भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद कहती है कि 9 में से एक भारतीय ऐसा होगा जिसके जीवन काल में कैंसर हो सकता है, जबकि अड़सठ में से एक पुरुष को फेफड़े का कैंसर एवं उनतीस में से एक महिला को स्तन कैंसर हो, हो, होगा। चूंकि स्तन एवं फेफड़ा कैंसर भारत में ज़्यादा ज़्यादा रोगियों को है, इसलिए दवाओं के सस्ते होने से उपचार ज़्यादा प्रभावी होगा, क्योंकि ये दवाएं इन्हीं प्रकार के रोगों के लिए बनी हैं। अब डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट, तो दोस्तों प्रत्येक दस में से एक भारतीय को जीवन काल में कैंसर होता है, है ना। यहाँ पर जो है नौ में से बोला गया था, इसने बोला था कि जो है नौ में से एक भारतीय को, और डब्ल्यू एच ओ कहता है कि दस में से एक भारतीय को जीवन काल में कैंसर होगा, जिसमें प्रत्येक पंद्रह में एक की मौत हो जाती है। यदि पंद्रह व्यक्ति कैंसर से पीड़ित हैं तो एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। वैश्विक स्तर पर कैंसर से होने वाली मौत रोगों से मौत में दूसरे स्थान पर है। मतलब हम कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो मौतें हो रही हैं उसमें दूसरे स्थान पर कैंसर से मौतें होती हैं। वैश्विक स्तर पर छः में से एक मौत कैंसर के कारण होती है। दो हज़ार बाईस में ये सारा डेटा है दोस्तों, नौ दशमलव सात मिलियन मौतें हुई हैं तथा बीस मिलियन नए मामले दर्ज किए गए। ठीक, फेफड़े का कैंसर सबसे सामान्य है, जिसका योगदान कुल मामले में बारह दशमलव चार प्रतिशत है, जबकि होने वाली कुल मौतों में अठारह दशमलव सतहत्तर, यानी हंड्रेड परसेंट कैंसर की मौतें हो रही हैं तो उसमें से फेफड़ों से जो मौतें होती हैं फेफड़े कैंसर से अठारह दशमलव सतहत्तर प्रतिशत हो रही है, सेवन टू सेवन सेवन परसेंट। महिलाओं में होने वाला स्तन कैंसर ग्यारह दशमलव छः के साथ दूसरे स्थान पर है, हालांकि होने वाली मौतों में स्तन कैंसर का स्थान फोर्थ है। ठीक है, सर्वाधिक मामलों में अड़तालीस दशमलव चार प्रतिशत के साथ एशिया पहले स्थान पर तथा यूरोप तेईस दशमलव चार प्रतिशत, अमेरिका इक्कीस प्रतिशत, अफ्रीका में सबसे कम जो है कैंसर के मरीज मिले हैं। ठीक, सबसे कम अफ्रीका में और सबसे ज़्यादा एशिया में। ठीक, तो आज दोस्तों हमें जैसे हमने कोरोना के टाइम पर अपने प्राचीन पद्धति को अपनाया था, तो इस प्रकार की पद्धति को यदि हम आज भी अपना लेते हैं या हम अपने उसी तौर तरीकों को अपनाते हैं और साफ़ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान देते हैं, है ना, मिलावटी वाली चीज़ों से दूर रहते हैं, पैक्ड फूड फूड का प्रयोग कम से कम करते हैं, इमरजेंसी की अवस्था में करते हैं, ठीक है, घर का बना हुआ शुद्ध भोजन, और वो उसमें भी ऐसा हम तय करें कि ये कहीं बाहर से मिक्स होकर नहीं आ रहा है, राइट। सारी चीज़ों को हम केमिकल वाली चीज़ों को यदि हम टाटा बाय बाय करें और ऑर्गेनिक चीज़ों को बढ़ावा दें तो शायद भारत इसमें हमें आगे बढ़ाना चाहिए और शायद हमें भारत जैसा देश इन बीमारियों से लड़ भी सकता है। और हम तो कोविड से भी लड़के आए हैं, तो यहाँ पर भी हम लड़ाई कर सकते हैं। तो आज हमें अपनी दिनचर्या को बढ़िया रखना चाहिए, अपना भोजन का तरीका भी एकदम सही होना चाहिए। ठीक, बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जिनको हम फॉलो करके इन सभी से बच सकते हैं। ठीक है, इन सभी से अपने आप को बचा भी सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। आज इतना ही, नमस्कार, थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।